प्यारे बच्चों, बारहवीं कक्षा की physics के पहले चैप्टर विद्युत आवेश तथा क्षेत्र के दूसरे लेक्चर में आपका स्वागत है। इससे पहले फर्स्ट लेक्चर में हमने विद्युत आवेश क्या होता है ये समझ लिया था और विद्युत चालक और विद्युत रोधी पदार्थ कौन-कौन से होते हैं इसके बारे में भी हमने पढ़ा और इसके अलावा विभिन्न पदार्थों को आवेशित करने की हमारे पास कुछ विधियां हैं, उन विधियों को हमने स्टडी किया और इनमें से एक इम्पोर्टेंट विधि थी प्रेरण द्वारा आवेशन, इसको भी हमने अच्छी तरह से समझा। और आज के लेक्चर में सबसे पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि आवेश के कौन-कौन से मात्रक हैं। विभिन्न पद्धतियों में हम आवेश के मात्रक समझेंगे और उनके बीच का संबंध देखेंगे। उसके बाद आज का हमारा मेन टॉपिक है विद्युत आवेश के मूल गुण। हम विद्युत आवेश के चार मूल गुणों का अध्ययन आज के लेक्चर में करेंगे, जिसमें से है विद्युत आवेशों की योज्यता, विद्युत आवेशों की निश्चरता, विद्युत आवेशों का संरक्षण और विद्युत आवेशों का क्वांटीकरण। और फिर इन गुणों के आधार पर हमारी एनसीईआरटी बुक में चार संख्यात्मक प्रश्न दिए हुए हैं, कुछ न्यूमेरिकल्स दिए हुए हैं। उन चारों न्यूमेरिकल्स को हम सॉल्व करेंगे और दो अभ्यास के प्रश्न भी हमें एनसीईआरटी बुक में दिए हुए हैं। उन दोनों क्वेश्चंस को हम बिल्कुल लास्ट में लेक्चर के सॉल्व करेंगे। तो लेक्चर शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और एक प्यारा सा कमेंट जो है इस वीडियो पे ज़रूर लिखें। तो अब आइए आगे बढ़ते हैं। तो आइए सबसे पहले हम आवेश के मात्रक की बात कर लेते हैं कि अगर हम एसआई सिस्टम की बात करें, एसआई पद्धति की बात करें तो एसआई पद्धति में जो आवेश का मात्रक है वह है कुलाम। क्या है? कुलाम। इसको इंग्लिश में लिखें तो स्पेलिंग होती है C O U L O M B. ठीक। अब कुलाम मात्रक के साथ समस्या ये है कि ये काफ़ी बड़ा मात्रक है, तो प्रैक्टिकली हम कुछ छोटे मात्रक यूज़ करते हैं, जैसे वन माइक्रो कुलाम। माइक्रो का मतलब आपको पता है क्या होता है, माइक्रो का मतलब दस की पावर माइनस छः और ये कुलाम है तो यहाँ पर हम कुलाम लगा देते हैं और कुलाम को हम कैपिटल सी के द्वारा डिनोट करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर किया हुआ है। और इसी तरह से आगे है वन नैनो कुलाम। नैनो का मतलब होता है दस की पावर माइनस नाइन, ठीक, और कुलाम है तो आगे कुलाम। इसी तरह से वन पिको कुलाम, पिको का आपको पता है क्या होता है, पिको मीन्स दस की पावर माइनस बारह, तो वन पिको कुलाम जो है दस की पावर माइनस बारह कुलाम के बराबर हो जाता है। अब एसआई सिस्टम की तरह से हमारे पास सीजीएस सिस्टम भी होता है। तो सीजीएस सिस्टम में अगर हम बात करें तो आवेश का जो मात्रक है सीजीएस सिस्टम में, आवेश का मात्रक, ये होता है स्टेट कुलाम। क्या होता है? स्टेट कुलाम। स्टेट कुलाम को हम फ्रैंकलिन भी कह देते हैं, स्टेट कुलाम या फ्रैंकलिन। तो स्टेट कुलाम को हम शॉर्ट में ई एस यू भी बोल देते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट भी इसको हम बोल देते हैं। अब बात ये आती है कि एक कुलाम और एक स्टेट कुलाम या एक ई एस यू के बीच में क्या रिलेशन है, कि relation between one coulomb and E S U. तो इन दोनों के बीच के रिलेशन की अगर हम बात करें, संबंध की बात करें, तो एक कुलाम जो है वो तीन गुणा में दस की पावर नौ ई एस यू के बराबर होता है। ठीक, तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। ठीक है, इसके अलावा आवेश के एक अन्य हम मात्रक की बात करते हैं। आवेश का एक अन्य मात्रक है फैराडे। क्या है? फैराडे। फैरड नहीं लिखा है मैंने, फैराडे लिखा है, ध्यान रखना। तो एक फैराडे जो है वो छियानवे हज़ार पाँच सौ कुलाम के बराबर होता है। ठीक, तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। अब हम बात करते हैं आवेश के विमाओं की। ठीक है, आवेश की विमा, आवेश की विमा, विमा को मतलब डायमेंशंस, आवेश के डायमेंशंस क्या है। तो अब जैसे आपने 10th class में एक चीज़ पढ़ी होती है, विद्युत धारा। विद्युत धारा का जो सूत्र है, विद्युत धारा का सूत्र हमने पढ़ा है कि प्रवाहित आवेश बटे लिया गया समय। ये वास्तव में क्या होता है कि मान लेते हैं कि ये चालक है, इस चालक के किसी क्रॉस सेक्शन एरिया से, किसी अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल में से प्रति सेकंड जितना आवेश बह रहा है, ठीक, यानी आवेश के बहने की जो दर है वो विद्युत धारा है। ठीक, तो इस हिसाब से विद्युत धारा क्या है, आवेश बटे समय होता है। तो विद्युत धारा को हम आई से लिखते हैं, आवेश को हम क्यू के द्वारा लिखते हैं और समय को टी के द्वारा लिखते हैं। तो इस फार्मूले में क्यू जो है वो किसके बराबर आ जाता है, आई गुणा टी के बराबर आ जाता है। ठीक, तो यानी आवेश बराबर विद्युत धारा गुणा समय। तो ये एक सूत्र है, आवेश बराबर विद्युत धारा विद्युत धारा गुणा में समय। तो यहाँ से हम आवेश की विमा या विमीय सूत्र हम ज्ञात कर सकते हैं। तो आवेश का जो विमीय सूत्र है वो किसके बराबर है? यहाँ पर मास का कोई काम नहीं है, लेंथ का कोई काम नहीं है, टाइम कितना है वन, और विद्युत धारा, विद्युत धारा का जो डायमेंशन है हम ए से लिखते हैं, ए की पावर भी वन है। ठीक, तो क्यू का जो विमीय सूत्र है वो M zero L zero T one A one के बराबर होता है। तो देखिए कि ये सारी चीज़ें मैंने आपके नोट्स में लिख दी है, आप चाहें तो अभी वीडियो को पॉज करके आप इन्हें नोट कर सकते हैं या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ मिल जाएगी, नहीं तो आप मेरी Suresh Lecturer Mobile app जो है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पर भी मैं ये नोट्स अपलोड कर रहा हूँ। ठीक है, वहाँ से भी आप रीड कर सकते हैं। अब आइए आवेशों के गुणधर्मों को पढ़ते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला है हमारे पास विद्युत आवेशों की योज्यता। योज्यता या एडिटिविटी का मतलब क्या है कि विद्युत आवेशों को जो है जोड़ा जा सकता है, विद्युत आवेश जो है वो योगात्मक है। तो कैसे जोड़ते हैं विद्युत आवेश को, थोड़ा ध्यान से समझिए इसको। मान लेते हैं कि ये हमारे पास कोई एक निकाय है, कोई एक सिस्टम है, इस पर कई सारे चार्जेस हैं ये। ठीक, अब इन सभी चार्जेस को हम जोड़ सकते हैं। जैसे मान लेते हैं कि ये हमारे पास प्लस टू क्यू चार्ज है और ये हमारे पास जो है प्लस सिक्स क्यू चार्ज है और ये मान लेते हैं मेरे पास माइनस वन क्यू चार्ज है और ये भी माइनस थ्री क्यू चार्ज है। ठीक है, तो एक बार बस इतना ही ले लेते हैं। तो मान लेते हैं कि मेरे पास ये चार चार्जेस हैं, तो इन सभी चार चार्जेस को मैं कैसे जोड़ूंगा? जैसे हम सिंपल वास्तविक संख्या या पूर्णांकों को जोड़ते हैं ना, तो पूर्णांकों को जोड़ते समय क्या करते हैं कि ये जो इनका प्लस माइनस साइन है इसका विशेष ध्यान रखते हैं। तो उसी तरह से यहाँ पर इनको जोड़ेंगे कि यहाँ पर हो गए छः प्लस दो, प्लस के तो आठ क्यू हो गए और माइनस के तीन और एक चार, माइनस चार क्यू, तो आठ माइनस चार, तो ये प्लस चार क्यू चार्ज जो है इसके ऊपर रहेगा। ठीक है, तो जैसे हम वास्तविक संख्याओं को जोड़ते हैं उसी तरह से जो है, यानी एक किस्म से इसका बीजगणितीय योग हम कह सकते हैं, कर सक करते हैं। इसी तरह से मैं एक और एग्जांपल लेकर के समझाता हूँ। मान लेते हैं कि मेरे पास ये कोई एक दूसरा निकाय है, इस पर जैसे हम कह देते हैं कि एक तो प्लस थ्री क्यू चार्ज है और माइनस फाइव क्यू चार्ज है, ये दो टाइप के हमारे पास चार्जेस हैं। तो यहाँ पर टोटल चार्ज इस पर क्या रहेगा, प्लस थ्री माइनस फाइव क्यू, तो ये माइनस दो क्यू जो है इसके ऊपर चार्ज रहेगा।
ठीक है, इस तरह से प्लस माइनस साइन को साथ में काउंट करते हुए हम आवेशों को जोड़ सकते हैं। यही प्रॉपर्टी क्या है, यही गुण क्या है, आवेशों की योज्यता है। अब देखिए कि आवेशों की योज्यता के बारे में अगर आपको लिखना हो तो शुरू में तो ये बता दीजिए कि एक अदिश राशि है, और ये अगर ना भी बताओ तो भी इसमें आप यहाँ से शुरू कर दीजिए कि विद्युत आवेश जो है क्या होते हैं, योगात्मक होते हैं, और किसी निकाय पर कुल आवेश का मान उसमें उपस्थित सभी आवेशों के बीजगणितीय योग के बराबर होता है। ठीक, तो यहाँ से यहाँ तक ये विद्युतीय आवेशों की योज्यता की जो है परिभाषा कह सकते हो आप इस तरह से। तो हम ये कहते हैं कि धनात्मक और ऋणात्मक आवेशों को वास्तविक संख्याओं के समान ही जोड़ा जाता है, और योग करते समय हम धनात्मक और ऋणात्मक चिन्हों का जो है विशेष ध्यान रखते हैं। और ये एग्जाम्पल दे दो एक कि अगर किसी वस्तु पर तीन आवेश है, plus three minus four, plus three Q minus four Q plus five Q, तो उस पर जो है योग केवल क्या रहेगा, प्लस फोर क्यू ही रहेगा। अब आगे विद्युत आवेशों का दूसरा गुण देखते हैं, ये है विद्युत आवेश की निश्चरता या Invariance ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज। तो विद्युत आवेश की निश्चरता का मतलब क्या है कि मान लेते हैं कि हमारे पास ये कोई कण है और इस पर आवेश क्यू है। कितना आवेश है इस पर? क्यू आवेश है। तो अगर ये कण गति भी करता है तो भी इस आवेश का मान यही रहेगा, क्यू ही रहेगा, यानी इस कण की गति पर या इस आवेश की गति पर आवेश का मान जो है निर्भर नहीं करता। और देखिए इसको हमने लिखा भी है कि किसी कण पर विद्युत आवेश का मान आवेश के वेग पर निर्भर नहीं करता, बेशक ये स्थिर अवस्था में रहे, धीरे धीरे गति करे या तेज़ स्पीड से चले, क्यू अगर, अगर इस पे आवेश क्यू है तो वो क्यू ही रहेगा, ना कम होगा ना ज़्यादा रहेगा। ठीक है, यानी वेग पर निर्भर नहीं करेगा। तो यही जो गुण है ये क्या कहलाता है, विद्युत आवेश की निश्चरता या Invariance ऑफ इलेक्ट्रिक चार्ज कहलाता है। अब विद्युत आवेश की जो निश्चरता है इसको हम थोड़ा सा तकनीकी भाषा में और समझे ना, तो किसी वस्तु का अध्ययन करने के लिए हम क्या करते हैं कि निर्देश तंत्र का चुनाव करते हैं। निर्देश तंत्र का मतलब जैसे हम X axis, Y axis, Z axis ऐसे लेते हैं ना, तो उसके रिस्पेक्ट में हम किसी वस्तु के वेग का अध्ययन करते हैं। तो यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं दूसरे शब्दों में कि विद्युत आवेश जो है निर्देश तंत्र के चुनाव से स्वतंत्र होता है। निर्देश तंत्र के चुनाव से स्वतंत्र होने का मतलब क्या है कि निर्देश तंत्र के चुनाव पर जो है किसी वस्तु का आवेश जो है निर्भर नहीं करता, परिवर्तित नहीं होता, चाहे यहाँ पर ऑब्जर्व करने वाले की कोई भी स्पीड हो या जिस वस्तु पर आवेश है उस वस्तु की कोई भी चाल हो। ठीक है।
तो यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं कि विराम अवस्था में जो आवेश है वही क्या रहता है, गतिमान अवस्था में आवेश रहता है। तो विद्युत आवेश की निश्चलता में तो बस आप इतना लिख सकते हो, काफ़ी है, लेकिन मैं नॉलेज के लिए बता देता हूँ कि जैसे विद्युत आवेश जो है वो आवेश की गति पर निर्भर नहीं करता, लेकिन किसी वस्तु का जो द्रव्यमान है, किसी वस्तु का जो मास है, वो वस्तु के वेग पर निर्भर करता है। उसका ये वाला सूत्र है कि मान लेते हैं कि स्थिर अवस्था में किसी वस्तु का मान, द्रव्यमान जो है वो कितना है, m है। जब वस्तु रेस्ट पे है तो उसका द्रव्यमान कितना है, m है। और जब वो वस्तु v वेग से चलने लग जाती है, किस वेग से, v वेग से चलने लग जाती है, तो यहाँ पर इसका जो द्रव्यमान है वो m R L relative mass कह सकते हैं या एम वी के नाम से भी इसको हम डिनोट कर सकते हैं। तो इसका जो v वेग के साथ जो अगर चलेगी तो इसका द्रव्यमान चेंज हो जाएगा, कितना हो जाएगा, एम वी हो जाएगा। और एम वी की वैल्यू क्या होगी, स्थिर अवस्था में द्रव्यमान बटे में एक minus V square by C square under the root. जैसे जैसे वस्तु का वेग बढ़ेगा, जैसे जैसे वस्तु का वेग बढ़ेगा ये वाला फैक्टर बढ़ेगा और ये फैक्टर एक में से कम होगा, यानी भिन्न का हर जो छोटा होता जाएगा। ठीक, अगर किसी भिन्न का हर छोटा होता है तो इसका मतलब वो भिन्न बड़ी होती जाती है, यानी वी बढ़ेगा तो ये इतना इतना फैक्टर बढ़ेगा, एक माइनस होगा तो इसका मतलब ये जितना बढ़ेगा उतना ही हर ये छोटा होता जाएगा। जितना हर छोटा होगा उतना ही जो है भिन्न बड़ी होती है, यानी द्रव्यमान बढ़ता जाएगा। ठीक, तो यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि द्रव्यमान जो है वो वेग बढ़ने के साथ साथ बढ़ता है, लेकिन आवेश जो है वो वस्तु के वेग पर या आवेश के वेग पर जो है निर्भर नहीं करता। ठीक है, तो ये मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपको बताया है। तो इसका आवेश से जो है कोई विशेष संबंध नहीं है, लेकिन जब हम आवेश और द्रव्यमान के बीच में डिफरेंस पढ़ेंगे ना, तब ये पॉइंट आप उसमें डाल सकते हो। आगे विद्युत आवेश का अगला गुण है विद्युत आवेश का संरक्षण, conservation of electric charge. तो देखिए क्या होता है कि मान लेते हैं कि हमारे पास ये एक आइसोलेटेड सिस्टम है, एक विलगित निकाय है। विलगित निकाय का मतलब होता है कि एक ऐसा सिस्टम जिसका सराउंडिंग से यानी इसके चारों ओर से कोई और संबंध ना हो। जैसे हम मान सकते हैं कि जैसे हमारे पास ये एक कांच की छड़ है और एक ये रेशम का कपड़ा है।
ठीक, कांच की छड़ और रेशम का कपड़ा है, अगर ये इनका सराउंडिंग के साथ कोई संबंध ना हो तो इन दोनों वस्तुओं का जो निकाय है इसको भी हम विलगित निकाय कह सकते हैं। तो विद्युत आवेश का संरक्षण जो है ये क्या कहता है, ये एक किस्म से एक नियम है। वो ये कहता है कि किसी विलगित निकाय के अंदर जो कुल आवेश है वो न तो हम नष्ट कर सकते हैं और न ही पैदा कर सकते हैं। सिर्फ आवेश क्या है, स्थानांतरित हो सकता है एक वस्तु से दूसरी वस्तु में। ठीक है, तो आवेश को न तो उत्पन्न किया जा सकता है, न ही नष्ट किया जा सकता है, बल्कि आवेश का केवल स्थानांतरण होता है। या फिर इसकी हम और ज़्यादा एग्जैक्ट डेफिनेशन अगर हम देखें तो किसी विलगित निकाय में कुल आवेश यानी धन आवेश और ऋण आवेश का बीजगणितीय योग सदा क्या रहता है, स्थिर रहता है। तो मैं आपको इसी उदाहरण के माध्यम से समझाता हूँ कि मान लेते हैं कि पहले जो है ये जो कांच की छड़ है और ये रेशम का कपड़ा, ये दोनों ही उदासीन है शुरू में। तो जो है आरंभ में क्या है, आरंभ में जो है दोनों पर कुल आवेश कितना है, जीरो है। अब क्या हुआ कि हमने आपस में इन दोनों को रब कर दिया, आपस में रगड़ दिया। रगड़ने पर क्या होता है कि कांच की छड़ पर धनावेश आ जाता है और रेशम के कपड़े पर ऋण आवेश आ जाता है। तो अगर यहाँ पर प्लस क्यू आवेश आता है तो इस पर माइनस क्यू आवेश आएगा। ठीक, रगड़ने के बाद अगर कांच की छड़ पर प्लस क्यू आवेश आया है तो रेशम के कपड़े पर उतना ही ऋण आवेश आ जाएगा। अब रगड़ने के पश्चात भी आप देखिए कि कुल आवेश कितना है, प्लस क्यू और माइनस क्यू। अब भी कुल आवेश क्या है, जीरो। तो यही बात हमने कहा है कि किसी विलगित निकाय के अंदर धन आवेश और ऋण आवेशों का बीजगणितीय योग है सदैव क्या रहता है, नियत रहता है, फिक्स रहता है। कि जो रगड़ने से पहले जो जितना आवेश था उतना ही रगड़ने के बाद आवेश रहेगा। ठीक, और इसे हम क्या कहते हैं, आवेश संरक्षण का सिद्धांत कहते हैं। ठीक है, और ये जो कांच की छड़ और रेशम के कपड़े का जो उदाहरण मैंने आपको दे करके समझाया ना, इसको बिल्कुल सिंपल भाषा में मैंने यहाँ पर लिख दिया है। आप चाहें तो वीडियो पॉज करके इसे नोट कर सकते हैं। अब आइए आवेश संरक्षण के कुछ अन्य उदाहरण देखते हैं। एक प्रक्रिया होती है शून्यीकरण। कौन सी? शून्यीकरण।
शून्यीकरण क्या होता है ये मैं आपको समझाऊंगा। इसको इंग्लिश में बोलते हैं एनहिलेशंस। तो शून्यीकरण प्रक्रिया जो है ये आवेश संरक्षण का एक उदाहरण है। शून्यीकरण होती क्या है वो देखिए कि जैसे इलेक्ट्रॉन कण से तो आप परिचित हैं ही, इलेक्ट्रॉन पर क्या होता है, ऋण आवेश होता है। तो इसी का ही एक प्रतिकण होता है पॉजिट्रॉन, ठीक है। इसी का ही एक प्रतिकण क्या होता है, पॉजिट्रॉन होता है। तो एक इलेक्ट्रॉन और एक पॉजिट्रॉन जब आपस में टकराते हैं तो एक विशेष प्रकार की एक विशेष प्रकार की विकिरण बनती है, विद्युत चुंबकीय विकिरण बनती है, जिसको हम गामा किरण कहते हैं। और ये गामा किरण क्या होती है, उदासीन होती है, इस पर आवेश क्या होता है, जीरो होता है। तो अगर यहाँ पर हम टकराने से पहले भी कुल आवेश देखें तो जितना ऋण आवेश है उतना ही धन आवेश है। तो इन दोनों कणों पर कुल आवेश टकराने से पहले भी जीरो था और टकराने के बाद जैसे विकिरण बन गई तो भी आवेश क्या है, जीरो है। तो इस तरह से एक इलेक्ट्रॉन और एक पॉजिट्रॉन का गामा किरण में परिवर्तित होना जो है वो क्या कहलाता है, शून्यीकरण कहलाता है। तो ये शून्यीकरण प्रक्रिया जो है ये भी क्या है, आवेश संरक्षण का एक उदाहरण है। अब इसी तरह से एक दूसरी प्रक्रिया है युग्म उत्पादन। कौन सी? युग्म उत्पादन। ये वास्तव में शून्यीकरण से उल्टी प्रक्रिया है। इसमें क्या होता है कि विद्युत चुंबकीय विकिरण गामा किरण जो है वो वापस क्या करती है, एक इलेक्ट्रॉन और एक पॉजिट्रॉन पैदा करती है। तो यहाँ पर शुरू में आवेश कितना है, जीरो, और युग्म उत्पादन यानी एक जो कणों का जोड़ा पैदा करने के बाद जो इस पर कुल अगर आवेश देखोगे वो भी क्या है, जीरो है। तो यहाँ पर भी कुल आवेश क्या रहा है, संरक्षित रहा है। तो ये भी आवेश, आवेश संरक्षण का एक उदाहरण है। इसी तरह से जितने भी रेडियो एक्टिव डिके होती है और जितने भी नाभिकीय अभिक्रियाएं होती है ये सभी आवेश संरक्षण के अनुसार ही होती है। तो देखिए कि ये जो उदाहरण मैंने आपको बताए हैं इनको आप इस तरह से जो है लिख सकते हैं। बिल्कुल सिंपल भाषा में मैंने आपको यहाँ पर लिख के दिए हुए हैं, इन्हें आप नोट कर सकते हैं। अब आवेशों का अगला गुण आता है आवेश का क्वांटीकरण। क्वांटीकरण या Quantization जो शब्द है वो क्वांटम शब्द से बना होता है। क्वांटम, क्वांटम का मतलब होता है पैकेट, ठीक। अब जैसे मैं एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ कि मान लेते हैं कि हम किसी हमारे पड़ोस की एक शॉप पे जाते हैं और उससे हम कोई भी जैसे मान लीजिए बिस्किट के पैकेट लेते हैं, ठीक है। तो अब वो खुले बिस्किट नहीं देता, पूरा का पूरा क्या देगा, पैकेट देगा आपको बिस्किट के।
ठीक। अब जैसे मान लेते हैं कि आप उससे कहें कि हमें दो पैकेट पूरे दे दो और एक पैकेट आधा दे दो, तो दुकानदार क्या कहेगा कि नहीं भाई आधा नहीं मिलेगा, पूरा पैकेट ही मिलेगा। तो जैसे पूरे पैकेट के रूप में ही आपको बिस्किट देगा, उससे कम मान लेते हैं कि आपको आपने तीन पैकेट ले लिए और फिर आपने एक को चेक किया, ठीक है, और आपको जो है बिस्किट अच्छा नहीं लगा, आप उसको दो वापस दे सकते हैं कंप्लीट, ठीक। और जो एक आपने खोल लिया ना, वह उसको कहो भी ये भी आधा वापस ले ले, तो वो नहीं लेगा। कहने का मतलब ये है कि पूरा पैकेट ही अगला देगा और पूरा पैकेट ही लेगा, पैकेट से कम अमाउंट में न तो वो लेगा न ही देगा। तो देखिए कि कुछ ऐसा ही हिसाब किताब किसके साथ होता है, जब वस्तुएँ आवेशित होती है ना तब होता है कि जब किसी वस्तु पर आवेश आता है ना तो वो भी पैकेट्स के रूप में आता है, ठीक है। और जो आवेश का सबसे छोटा पैकेट होता है वो किसके बराबर होता है, ई के बराबर। ई क्या है, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, किसी इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज, यानी एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम इसके बराबर होता है, ठीक है। तो अगर मान लेते हैं कि हमारे पास ये ग्लास रोड है, ये कांच की छड़ है, कांच की छड़, और ये रेशम का कपड़ा है, रेशम का कपड़ा। तो अगर मान लेते हैं कि यहाँ पर जो आवेश आएगा वो या तो एक ई के बराबर आएगा, जैसे यहाँ पर धनावेश आता है तो प्लस एक ई या दो ई के बराबर आएगा, ठीक। ई क्या है, पूरा पैकेट है आवेश का, या फिर तीन ई आएगा या चार ई आएगा, इनके बीच की कोई वैल्यू नहीं आएगी। इसी तरह से रेशम के कपड़े पर ऋणात्मक आवेश आता है, या माइनस ई के बराबर आएगा, या माइनस दो ई के बराबर, या माइनस तीन ई के बराबर। अगर आप कहो जी तीन बटे दो ई के बराबर आवेश आ जाए या माइनस तीन बटे दो ई के बराबर आवेश आ जाए तो ये पॉसिबल नहीं है, ठीक। ये पूरा का पूरा पैकेट्स के रूप में ही आता है। तो या तो एक दो तीन चार पाँच या इसी तरह से अगर एन पैकेट है तो ये एन ई के बराबर आता है। तो हम ये कह सकते हैं कि किसी वस्तु पर अगर मान लिया क्यू चार्ज है ना, तो वो क्यू चार्ज किसके बराबर होगा, यहाँ पर ई का कुछ ना कुछ होल नंबर मल्टीपल होगा, ठीक, ई का कुछ पूर्ण संख्या में गुणांक होगा, ठीक। एन क्या है यहाँ पर, एक दो तीन चार कोई भी संख्या हो सकती है, एक दो तीन चार वगैरह कोई भी संख्या हो सकती है, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पर आप ये कह सकते हो कि वैद्युत आवेश, आवेश की मूल इकाई ई का पूर्णांक गुणज होता है, यानी किसी वस्तु पर जो आवेश आता है वो ई का पूर्णांक गुणज होता है, एन कोई भी यहाँ पर पूर्णांक होता है। अब देखिए कि यही बात जो है, जो हमने यहाँ पर लिखी है कि यही बात जो है ये क्या है, आवेशों का क्वांटीकरण है। ठीक, कि किसी वस्तु पर जो आवेश है उसका परिणाम एन ई के बराबर होता है, या मोर एक्यूरेटली कुछ बुक्स में ऐसा भी लिखा होता है क्यू बराबर प्लस माइनस एन ई। ठीक, तो ये भी ठीक है। अब देखिए कि जो मूल कण हैं इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन वगैरह, इनकी आंतरिक संरचना को समझने के लिए हमने क्या किया है कि कुछ अन्य कणों की कल्पना भी की है जिन पर आवेश जो है किसके बराबर होता है, plus minus E by three के बराबर होता है। लेकिन ये जो कण जिनकी हमने कल्पना की है ना, जिस पर ये वाला आवेश होता है, वो, वो स्वतंत्र रूप से तो अस्तित्व में आ नहीं पाएंगे। ठीक है, यानी अभी तक जहाँ तक हमें नॉलेज है वो स्वतंत्र रूप से एग्जिस्ट करते नहीं हैं, और स्वतंत्र रूप से जब ये एग्जिस्ट नहीं करते तो तब तक हम यही मानेंगे कि आवेश का जो क्वांटम है वो क्या है, ई के बराबर ही है। कि आवेश का क्वांटम जो है, आवेश का जो पैकेट है वो इसके बराबर ही है। ठीक, तो देखिए यहाँ पर ये सारी बातें जो मैंने समझाई है बिल्कुल सिंपल Hindi में आपके सामने लिख दी है, आप वीडियो पॉज करके नोट कर सकते हैं। अब देखिए कि एक चीज़ और याद आ गई मुझे कि कुछ स्टूडेंट ये पूछते हैं सर आवेश के क्वांटीकरण का कारण क्या है कि ई से कम आवेश क्यों नहीं ट्रांसफ़र हो सकता। तो वास्तव में क्या होता है, आपको ये तो पता ही है कि जैसे एक कांच की छड़ को रेशम के कपड़े से रगड़ते हैं तो इन पे आवेश क्यों आता है, क्योंकि जैसे एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से जब इधर चला जाएगा तो जो है इलेक्ट्रॉन पे जितना आवेश है उतना ऋण आवेश यहाँ आ जाएगा, ठीक, और उतना ही धन आवेश इधर आ जाएगा। समझ गए बात को। और इलेक्ट्रॉन पे आवेश कितना होता है, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है माइनस एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलम। तो इतना ऋण आवेश इस पे आ जाएगा और उतना ही धन आवेश कांच की छड़ पे आ जाएगा। अब अगर एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो गया तो इस पर एक ई और इस पर माइनस एक ई आवेश आ जाएगा। अगर दो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो गए तो इस पर दो ई और इस पर माइनस दो ई हो जाएगा। ठीक, अब ऐसा तो हो नहीं सकता कि आधा इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो जाए। अब इलेक्ट्रॉन क्योंकि पूरा का पूरा ट्रांसफ़र होता है, ठीक है, इसलिए आवेश भी इस तरह से जो है ई का जो है पूर्णांक गुणज मिलेगा आपको, एक ई, दो ई, तीन ई, चार ई, इसी तरह से माइनस एक ई, माइनस दो ई, माइनस तीन ई। ठीक।
तो किसी वस्तु पर जो आवेश है इसलिए प्लस माइनस एन ई के बराबर होता है। अब देखिए कुछ एक इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हम डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ पर एक ही ये पॉइंट है ना, पहले इसको देखते हैं कि किसी वस्तु को आवेशित करते समय उसका मास परिवर्तित होता है। तो यहाँ से हमें कई बार क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि जैसे मान लेते हैं मेरे पास ये एक ग्लास रोड है, एक कांच की छड़ है, कांच की छड़, और ये रेशम का कपड़ा है, ठीक, रेशम का कपड़ा है मेरे पास। तो जैसे इनको आपस में रगड़ूंगा, रगड़ने के बाद ये धनावेशित हो गई और ये ऋणावेशित हो गई। तो क्या आवेशित होने के बाद और आवेशित होने से पहले का जो इनका द्रव्यमान है, क्या द्रव्यमान में भी अंतर आएगा क्या? भाई सिंपल सी बात है, ये पूछ रहा है कि जैसे इनको हमने आवेशित कर दिया, आवेशित होने के बाद जो है क्या इनके द्रव्यमान में फ़र्क पड़ा है? तो सिंपल सी बात है कि आवेशित कैसे हुई कि जब इलेक्ट्रॉन यहाँ से इधर गए तभी आवेशित हुई ना, और इलेक्ट्रॉन तो एक कण है और कण के अंदर क्या होता है, द्रव्यमान तो होता है। जब कण यहाँ से इधर चला गया तो सिंपल सी बात है द्रव्यमान तो ऑटोमेटिक चला गया, ठीक है। तो जो वस्तु धन आवेशित होती है ना उसका द्रव्यमान कम हो जाता है क्योंकि उसमें से इलेक्ट्रॉन निकलता है, और जो वस्तु ऋण आवेशित होती है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन घुसा है तो उसका द्रव्यमान बढ़ जाता है। तो यहाँ पर हम यही कहेंगे किसी वस्तु को आवेशित करते समय उसका द्रव्यमान परिवर्तित होता है, और जब वस्तु धनावेशित होती है तो उसका द्रव्यमान घटता है और ऋण आवेशित होते है तो द्रव्यमान बढ़ता है। अब पहला पॉइंट कि हमारे पास कोई वस्तु ऐसी हो सकती है कि जिसमें द्रव्यमान हो लेकिन उस पर आवेश ना हो, यानी उदासीन हो सकती है वो, ठीक। यानी द्रव्यमान एग्जिस्ट हो सकता है आवेश के बिना, लेकिन अगर कहीं आवेश है तो वो द्रव्यमान के बिना नहीं होता, क्योंकि आवेश किस, जैसे यहाँ पर हम कहें कि जैसे आवेशित एक कण है, इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, तो अगर ये है तो इसका मतलब इस खुद अपने आप में द्रव्यमान लेकर के आया है। तो यही बात हम ये कहेंगे कि द्रव्यमान के बिना आवेश का कोई अस्तित्व नहीं है, जबकि द्रव्यमान आवेश के बिना संभव है, ठीक। आवेश का होना यही सिद्ध करता है कि वहाँ पर क्या है, द्रव्यमान है। ओके, अब देखिए कि अगर आवेश स्थिर अवस्था में है तो विद्युतीय क्षेत्र पैदा करता है, ठीक। तो ये विद्युत क्षेत्र क्या होता है कि जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास यहाँ पर एक आवेश है, इसके चारों ओर का क्षेत्र जहाँ पर इसका बल लग सकता हो, ठीक है, इसका बल का अनुभव किया जा सकता हो, वो विद्युतीय क्षेत्र होता है। अब अगर ये आवेश समान वेग से चलता है ना, तो विद्युतीय क्षेत्र के साथ साथ चुंबकीय क्षेत्र भी इसके चारों ओर पैदा हो जाता है। चुंबकीय क्षेत्र जैसे चुंबक के चारों ओर क्षेत्र होता है ना, ऐसा। तो जब समान वेग से गतिमान होता है ना आवेश, तो विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र दोनों पैदा करता है। लेकिन समान वेग के बजाय अगर ये त्वरित गति से चलता है तो विद्युतीय क्षेत्र भी पैदा करेगा, चुंबकीय क्षेत्र भी पैदा करेगा। इसके साथ साथ परिवेश के अंदर विशेष प्रकार की विकिरणें भी उत्सर्जित करता है, जिसे हम विद्युत चुंबकीय विकिरण कहते हैं। ठीक है, तो इन सभी का आगे वाले यूनिट्स में हम डिटेल से अध्ययन करेंगे। अब देखिए कि हमें एनसीईआरटी बुक में एक संख्यात्मक प्रश्न दे रखा है कि किसी धातु के गोले को एक कूलाम आवेश से धनावेशित करने में उसे कितने इलेक्ट्रॉन निष्कासित करने होंगे। यानी ये हमारे पास एक गोला है, उस पर प्लस एक कूलाम का आवेश लेकर के आना है, तो इसमें से कितने इलेक्ट्रॉन आपको निकालने पड़ेंगे। तो देखिए अभी तक जो सूत्र हमने पढ़ा है वो क्या पढ़ा है, Q is equal to N ही पढ़ा है। तो कितने, कितने का मतलब आपसे एन पूछा गया है, ठीक। और क्यू आपको दे दिया यहाँ पर, क्यू कितना दे दिया, एक कूलाम दे दिया। और ई आपको पता है कितना है, एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम है। अब देखिए कि यहाँ इस फार्मूले में आपके पास, थोड़ा सा मोटा ले लेता हूँ पेन में, कि यहाँ पर इस फार्मूले में आपके पास क्यू, एन और ई तीन ही चीज़ है। क्यू आपके पास है, ई आपके पास है, एन आपसे पूछा है। तो इस फार्मूले के अकॉर्डिंग एन किसके बराबर हो जाएगा, क्यू बाई ई के बराबर हो जाएगा। क्यू कितना भाई वन अपॉन ई कितना, एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस, ठीक। ये वन कुलाम और ये इतना कुलाम, ठीक। तो एक को जब आप एक दशमलव छः से भाग दोगे तो ये जीरो दशमलव छः दो पाँच आएगा, ठीक। गुणा में दस की पावर ये माइनस उन्नीस से ऊपर जा कर के उन्नीस, और मानक रूप में हम क्या लिखते हैं, दशमलव एक नौ जीरो के बाद लिखते हैं, तो छः दशमलव दो पाँच गुणा में दस की पावर अठारह के बराबर आ जाएगा, ठीक। अब आगे देखिए एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आपको दे दिया है। कहता है किसी वस्तु को इतना आवेशित किया जाता है कि उसके द्रव्यमान में नौ दशमलव एक नैनोग्राम की वृद्धि हो जाती है, कितने इलेक्ट्रॉन वस्तु को दिए गए। अब देखिए ये हमारे पास एक वस्तु है, तो अब जैसे इसको आवेशित करते हैं तो इस पर नौ दशमलव एक नैनोग्राम इतने द्रव्यमान की वृद्धि हो जाती है, यानी चेंज इन मास कितना है, नौ दशमलव एक नैनोग्राम, ठीक।
अब इस द्रव्यमान को मैं क्या करता हूँ कि किलोग्राम में चेंज कर लेता हूँ। तो नौ दशमलव एक नैनो का मतलब होता है दस की पावर माइनस नौ। पहले स्टेप में मैं इसको ग्राम में ही करता हूँ, अगले में किलोग्राम में। नौ दशमलव एक गुणा दस की पावर माइनस नौ, ग्राम को किलोग्राम में चेंज करूँगा दस की पावर माइनस तीन और लग जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक ग्राम को जैसे किलोग्राम में बदलेंगे एक हज़ार से भाग देंगे, ठीक है, वही काम मैंने यहाँ किया है। तो नौ दशमलव एक गुणा में दस की पावर माइनस नौ और माइनस तीन माइनस के बारह हो गए, इतना किलोग्राम जो है इसका द्रव्यमान बढ़ गया है। अब द्रव्यमान बढ़ने का मतलब क्या है कि इस पर इलेक्ट्रॉन आए हैं। क्या आए हैं? इलेक्ट्रॉन आए हैं। अब कितने इलेक्ट्रॉन आए हैं? तो एक इलेक्ट्रॉन का जो द्रव्यमान है, मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होता है? नौ दशमलव एक गुणा में दस की पावर माइनस इकतीस किलोग्राम होता है एक इलेक्ट्रॉन पर द्रव्यमान। तो इलेक्ट्रॉनों की जो संख्या है वो किसके बराबर होगी? द्रव्यमान में परिवर्तन बटे में एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, यही होगी। ये हो जाएगा नौ पॉइंट एक गुणा में दस की पावर माइनस बारह किलोग्राम बटे में एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान हो गया नौ दशमलव एक गुणा में दस की पावर माइनस इकतीस किलोग्राम। तो नौ पॉइंट एक से तो नौ पॉइंट एक कट हो गया, ऊपर माइनस के बारह पावर है, नीचे माइनस के इकतीस, माइनस के इकतीस ऊपर जाएगी तो प्लस के हो जाएंगे, तो माइनस बारह प्लस में इकतीस, तो ये हो जाएगा दस की पावर उन्नीस बचेगा ये, ठीक है। तो इतने इलेक्ट्रॉन जो है इस पर को दिए गए। तो जो पहला पार्ट है उसका आंसर आएगा दस की पावर उन्नीस इलेक्ट्रॉन्स वस्तु को दिए गए, वस्तु को दिए गए, ठीक। अब इसका सेकंड पार्ट हम समझते हैं। सेकंड पार्ट में कहता है कि आवेश का मान एवं प्रकृति। प्रकृति तो आपको साफ नज़र आ रही है कि इलेक्ट्रॉन आया है तो इसकी प्रकृति तो क्या होगी, ऋणात्मक ही हो गई। और आवेश का मान क्यू बराबर एन ई, हमारे पास एक सिंपल सा सूत्र है। तो एन इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपको पता ही है कितनी है, दस की पावर उन्नीस, और E charge on electron, electron पर आवेश एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम। तो ये प्लस का उन्नीस है, माइनस का उन्नीस है, ठीक है, ये कट करके वन हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास एक दशमलव छः कूलाम। ये आंसर जो है सेकंड पार्ट का आ जाएगा।
अब अगला जो क्वेश्चन है ना, वो एक बहुत ही मस्त सा क्वेश्चन दिया है। ये कहता है कि 250 ग्राम पानी है हमारे पास, यानी एक कप जल है। अगर 250 ग्राम कुछ बुक्स में नहीं दे रखा तो इसको मान लेते हैं कि इतना एक कप में पानी इतना ही आता है, ठीक है। में कितनी मात्रा में धन तथा ऋण आवेश होते हैं? तो एक कप पानी जो हमारे पास है उसमें कितनी मात्रा में धन और ऋण आवेश होते हैं? तो अगर हमारे पास पानी का एक अणु है ना, तो उसमें अगर हम देखें तो, तो यहाँ पर हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं और ऑक्सीजन का एक परमाणु है। तो हाइड्रोजन के एक परमाणु में, हाइड्रोजन के एक परमाणु में क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन भी एक होता है और प्रोटॉन भी एक होता है। तो ये दो है तो इसको हम दो से गुणा कर देते हैं, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो होगी और प्रोटॉनों की संख्या भी दो। और यहाँ पर अगर ऑक्सीजन का अगर हम परमाणु देखें तो ऑक्सीजन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी आठ और प्रोटॉनों की संख्या भी आठ। तो कुल मिलाकर के इलेक्ट्रॉन हमारे पास यहाँ पर दो प्लस आठ टोटल इलेक्ट्रॉन हो गए हमारे पास दस और टोटल प्रोटॉन भी हो गए हमारे पास दस, ठीक। तो पानी का जो एक अणु है ना, पानी का एक अणु, उसमें दस ही तो प्रोटॉन होते हैं, दस ही इलेक्ट्रॉन होते हैं और दस ही प्रोटॉन, यानी दस ही धनावेश और दस ही ऋणावेश होते हैं एक अणु के अंदर। तो अगर हमें 250 ग्राम पानी में अणुओं की संख्या पता लग जाए तो उसको आप दस से गुणा कर देंगे, ठीक है, हमें धन और ऋण आवेश का पता लग जाएगा। तो, तो देखिए कि केमिस्ट्री के अंदर हमने पढ़ा है कि अणुओं की जो संख्या होती है, अणुओं की संख्या का सूत्र होता है कि द्रव्यमान वटे में इसका अणु द्रव्यमान गुणा में एवोगैड्रो संख्या, ठीक है। क्या होता है कि अणुओं की संख्या, अणुओं की संख्या, या हम यहाँ पर सीधा कैलकुलेट कर लेते हैं एच टू ओ के अणुओं की संख्या किसके बराबर होगी, द्रव्यमान यानी 250 ग्राम वटे में एच टू ओ का परमाणु द्रव्यमान कितना होता है, दो प्लस सोलह यानी 18 ग्राम जो है इसका ग्राम एटॉमिक मास होता है। तो वटे में 18 गुणा में एवोगैड्रोज नंबर, एवोगैड्रो नंबर क्या होता है छः दशमलव जीरो दो तीन गुणा में दस की पावर तेईस, ठीक है। इतने पानी के अणु हैं हमारे पास। और यहाँ पर जो आवेश होगा।
आवेश होगा वो अणु, अणुओं की संख्या गुणा में दस ई के बराबर होगा। ठीक, यहाँ पर ई क्या है, चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन या प्रोटॉन पर जो आवेश होता है वो उसको हम ई के द्वारा डिनोट करते हैं, यानी उसका सिर्फ मैग्नीट्यूड ले रहे हैं। ठीक, तो एन हमारे पास कितना आया, दो सौ पचास बटे अठारह गुणा में छः दशमलव जीरो दो तीन गुणा में दस की पावर तेईस और एक ये वाला दस गुणा में, और अब आगे फोर्थ क्वेश्चन देखिए। ये कहता है कि यदि किसी पिंड से एक सेकंड में दस की पावर नौ इलेक्ट्रॉन किसी अन्य पिंड में स्थानांतरित होते हैं तो एक कूलाम आवेश के स्थानांतरण में कितना समय लगेगा। तो एक सेकंड में जो है कितने इलेक्ट्रॉन गए पहले पिंड से दूसरे पिंड में, दस की पावर नौ इलेक्ट्रॉन्स। ठीक, तो कहता है एक कूलाम आवेश स्थानांतरित होने में कितना समय लग जाएगा। तो पहले तो हम ये देखें कि एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, कि एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ठीक है, इसको पूरा इलेक्ट्रॉन लिख देना। तो अब देखो एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस कूलाम में होता है एक इलेक्ट्रॉन, और एक कूलाम में कितना होगा, एक बटे में एक दशमलव छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस। तो इसको जब हम सोल्व करेंगे तो ये आएगा छः दशमलव दो पाँच गुणा में दस की पावर अठारह इलेक्ट्रॉन। ठीक, अब देखो कि दस की पावर नौ इलेक्ट्रॉन स्थानांतरित होने में समय लगा एक सेकंड, और छः दशमलव दो पाँच गुणा में दस की पावर अठारह इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होने में समय कितना लगे, एक बटे दस की पावर नौ गुणा में छः दशमलव दो पाँच गुणा में दस की पावर अठारह। बस इसे सोल्व कर लेंगे तो ये आएगा छः दशमलव दो पाँच गुणा में दस की पावर नौ सेकंड। ठीक, और जब जैसे दस की पावर नौ सेकंड है तो इसके अगर हम वर्ष बनाएंगे ना, छः दशमलव दो पाँच गुणा में दस की पावर नौ इतना सेकंड है, और इसको अगर मैं तीन सौ पैंसठ से भाग दे दूं, तीन सौ पैंसठ दिन चौबीस घंटे इतनी मिनट और ये सेकंड, एक वर्ष के सेकंड बना लिए मैंने। ठीक है, तो जैसे इसको सोल्व करेंगे यानी एक वर्ष के सेकंड से इसको मैं भाग दूंगा तो नियरली इक्वल टू 198.18, यानी लगभग 200 वर्ष के आसपास जो है एक कूलम चार्ज आने में इसको लग जाएंगे। तो अब देखिए कि अ, हमारे एनसीईआरटी अभ्यास के अंदर जो है दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, बिल्कुल छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं। किसी वस्तु का विद्युत आवेश क्वांटीकृत है, इस कथन से क्या तात्पर्य है, ये हम पूरा अच्छे से पढ़ चुके हैं, ठीक। और यहाँ पर इसका जो बी पार्ट है वो ये कहता है कि यदि हम, अ, किसी स्थूल या बड़े पैमाने पर आवेशों का व्यवहार देखते हैं तो हमें लगता है कि ये क्वांटीकृत नहीं है, ठीक है। तो वास्तव में अगर बड़ा लेवल पे अगर हम बात करते हैं तो ये क्योंकि बहुत ही छोटा है और हमें लगता है कि आवेश जो है कंटिन्यूअस है, सतत की तरह से बिहेव करते हैं, इसलिए हम क्वांटीकरण को जो बड़े पैमाने पर छोड़ भी देते हैं कई बार, ठीक है। लेकिन अगर हम बिल्कुल एग्जैक्ट बात करें, कोई माइक्रोस्कोपिक की बात करें, तो हम वहाँ पर क्वांटीकृत को ज़रूर कंसिडर करते हैं। तो लेकिन वास्तव में स्थूल पैमाने पर भी क्वांटीकरण तो होता ही है, लेकिन वो बस प्रतीत नहीं होता उसका। अब इसी तरह से जो एक सिंपल सा क्वेश्चन और है जो हम काफ़ी डिस्कस कर चुके हैं, इसे आप स्क्रीन से पढ़ करके सोल्व कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि मेरा लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें और आपके जो विचार हैं वो कमेंट के रूप में भी ज़रूर लिखें। Thank you, have a nice day.